उन्नीस साल की उम्र में दुल्हन बनना चाहती हैं Isha. Isha ने अपनी वेडिंग को लेकर खुद किया ये खुलासा। हेलो, आप देख रहे हैं फर्स्ट इंडिया और मैं हूं आपके साथ Alma Siddiqui. Isha Malviya Bigg Boss season 17 की उन कंटेस्टेंट्स में से एक है जिन्होंने काफ़ी ज़्यादा लाइम नाइट्स बटोरी है। बिग बॉस के घर में वो अपने एक्स बॉयफ्रेंड Abhishek को लेकर और करंट बॉयफ्रेंड Samarth को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चा में थी और अब बिग बॉस ख़त्म होने के बाद भी isha malviya लगातार इन्हीं सवालों के बीच घिरी हुई हैं। वेल, मैं आपको बता दूं, बिग बॉस से बाहर आने के बाद isha malviya के हाथ में कई बड़े प्रोजेक्ट्स लगे हैं और वो कंटिन्यू इंटरव्यू पर इंटरव्यू देती जा रही हैं और हाल ही में उन्होंने अपनी शादी को लेकर खुलासा किया है। जी हाँ, जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि isha malviya आप शादी के बारे में क्या सोचती हैं, उन्होंने कहा कि मैं तो शादी अभी ही कर लूँ, लेकिन मेरा करियर सेट नहीं है और मैंने अपनी लाइफ में अभी कुछ किया नहीं है। जब उनसे ये सवाल पूछा गया कि क्या आप Samarth से ही शादी करेंगी और आपको कैसा हस्बैंड चाहिए, तो Isha ने शर्माते हुए जवाब दिया कि हाँ, मैं Samarth से ही शादी करूंगी, लेकिन अभी मैं इस पर कुछ कंफर्मेशन नहीं दे सकती हूँ क्योंकि सेम एफर्ट दोनों जगह से आना चाहिए। लेकिन मैं एक ऐसा हस्बैंड चाहती हूँ जो बहुत ज़्यादा केयरिंग हो, मेरी बातों को सुने और मुझे समझ पाए। वेल, isha malviya ने Samarth को लेकर हाँ और ना में जवाब दिया है। मतलब Isha चाहती हैं कि Samarth के साथ वो शादी करे, लेकिन शायद Isha को Samarth की तरफ से सेम एफर्ट नहीं मिल रहा है। वेल, Isha ने अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट्स को लेकर भी काफ़ी सारी बात कही है। वो जल्द ही आपको बड़े पर्दे पर भी दिखाई दे सकती है और उन्होंने कुछ बिग बॉस के घर के अंदर के राज भी खोले हैं। दरअसल उन्होंने Samarth की तारीफ करते हुए Abhishek को ही निशाना बना लिया। उन्होंने कहा कि मुझे इरिटेट करने वाला बॉयफ्रेंड बिल्कुल भी नहीं पसंद है और Samarth ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Samarth मुझे काफ़ी ज़्यादा प्यार करता है और मुझे समझता है। वेल, उनका निशाना तो Abhishek की तरफ ही था। जैसे ही उनका ये इंटरव्यू सोशल मीडिया पर आता है वो काफ़ी ज़्यादा वायरल होने लगता है। वेल, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।